Hello friends, welcome back to my channel Deep_Classes. तो आज का हमारा टॉपिक है कहानी और रेखा चित्र के परस्पर संबंध और उसके अंतर का विवेचन। हमारा आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। साथ ही साथ MHD से रिलेटेड अदर वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की playlist में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है कहानी और रेखा चित्र के परस्पर संबंध और उनके अंतर का विवेचन कीजिए। इसका उत्तर देखें तो हिंदी की महत्वपूर्ण विधा के रूप में छोटी कहानी के विकास में स्केच और उपाख्यान का योगदान अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। इसके अंदर ही आधुनिक छोटी कहानी विकसित हुई है। स्केच जहां तथ्यात्मक और पत्रकारिता के विविध गुणों से युक्त है, वहीं यह टेल की तुलना में अधिक विश्लेषणात्मक और न्यूनतम कथात्मक या नाटकीय रूप में प्रयुक्त होता है। स्केच का प्राथमिक रूप लिखित है, जबकि इसके विपरीत छोटी कथा का मौखिक रूप है। इसके साथ ही स्केच लेखक वर्तमान और प्रत्यक्ष यथार्थ पर अपनी तीव्र दृष्टि रखता है, तो उपाख्यान दरबार या अलाव के चारों ओर बैठे श्रोताओं को सुनाई जाने वाली कथा होती है, जो अतीत की पुनर्रचना होती है तथा जिसको 19वीं शताब्दी में कुछ लेखकों ने स्केच के तत्वों के साथ ही मिश्रित करके एक नई कथा विधा का सृजन किया। यह नवीन रूप में छोटी कहानी के नाम से जानी गई। इसका सामान्य लक्ष्य उपाख्यान की फंतासी और उसमें विद्यमान कल्पनात्मक उड़ान को कम करके स्केच को उसकी कठोर तथ्यात्मकता की भावभूमि से मुक्त कराना था। अतः इस प्रकार आधुनिक छोटी कहानी सामान्यतः अति कल्पनात्मक कथा और फोटोग्राफी स्केच के बीच विद्यमान होकर इन दोनों के गुणों से ही प्रायः युक्त होती है।
हिंदी में भी यूरोपीय रचनाकारों के समान ही पहाड़ी, यशपाल आदि अनेक कहानीकारों ने कहानी के क्षेत्र में रेखा चित्र या स्केच आदि जैसे तत्वों का मिश्रण किया है, परंतु इसके आधार पर ही राम वृक्ष बेनीपुरी की माटी की मूर्तें और महादेवी वर्मा के अतीत के चलचित्र जैसे रेखा चित्रों को कहानी नहीं माना जा सकता, क्योंकि रेखा चित्रों के पात्र उनके लेखकों से जुड़े यथार्थ के रूप में वास्तविक व्यक्ति हैं, जबकि पहाड़ी, यशपाल और प्रेमचंद की रेखा चित्रनुमा कहानियों के पात्र काल्पनिक हैं, जिनका वास्तविक जीवन या यथार्थ की घटना प्रसंगों से कोई संबंध नहीं है। इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक यहीं खत्म होता है, जिसमें हमने जाना कहानी और रेखा चित्र के परस्पर संबंध और उनके अंतर के बारे में। अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.